सोलजरों गट परिवारशी ओर से आप सभी को क्रिस्मस की बहुत बहुत शुबकाम लाएं आशा करता हो आप अपने परिवारशी के चनम दिन की खुशों को बहुत दायत से बना रहे होंगे और इस बात में भी कोई दोरा है नहीं कि कुछ इसाही लोग इस बात पर जोर दे रहे होंगे कि हमें किस्मस नहीं बनाना चाहिए तो सबसे पहले उन लोग लिए ये दुआयते में रखना चाहिए पहला रोमियो की पत्री चौदवा दियाए आयत पांस से लेकर छेत पर या इस प्रकार से लिखा है वोई तो एक दिन को दूसरे से बढ़ कर जानता है और कोई सब दिनों को एक साथ जानता है हर एक अपने ही मन में निश्चे कर ले जो जिस दिन को मानता है वह प्रभू के लिए मानता है जो खाता है वो प्रभू के लिए खाता है क्योंकि वो पर्मेशन का धन्यवाद करता है और जो नहीं खाता वो प्रभू के लिए नहीं खाता है और पर्मेशन का धन्यवाद करता है तो इफीश योग 5 के 16 के अनुसा और अफसर को भोगो लो समझो क्यों कि दिन बुरे है तो ऐसे लोगों को मैं ये कहना चाहता हूँ कि दोस्तों दिन बुरे है और बहुत जल ऐसे समय आने वालों कि येशु मसी का नाम लेना भी समस्या का करण बन जाए तो अफसर को भोगो चाहतों मेरा एक्जाम अगले महीने के लिए किसक गया है और प्रभू के दिया से मैं कम से कर्स्मस प्रोग्राम में एक्टिव रह सका तो कि यही कुछ दिन होते हैं जिसमें आपका भाई ऐसे सेलेबिटी होता है इनी दिनों में बहुत से चर्श के जो मेंबर्स होते प्रशार करने में बहुत आना दाता है तो आज हम प्रभू येशु मसी की जनम की यारे क्रिस्मस की कहानी को एक नए तरीके से प्रस्तूत करने के खोशिश कर रहे हैं तो हो सकता है आपको यह पसंद आए और हो सकता है ना भी आए तो जो भी आपके सुझाव हो प्लीज क आपड़ के च्राव और होरे परीवार के लिए और हमारे टीम परह सदाउर में बने रहे हैँ और अल बात जैसा कि हर्मार कि कहता हूं की बिदिकल आंग ना चाहते तो हमारा चैनल एक चैनल तो जो जय्जान पर माक्वार इसे पंद्वियायत तेरे और जिस्त्री के बीच में और तेरे वंश और इसके वंश के बीच में बैर उत्पन करूंगा वे तेरे सिर को कुछल डालेगा और तू उसकी एरी को डसेगा अब पढ़ेंगे नियाईयो ग्यारा बाप उसकी 36 से 37 उसने उससे कहा हे मेरे पिता तूने जो यहुआ को वचन दिया है तो जो बाते तेरे मुझ से निकली है उसी के नुसार मुझ से बरता पल्टा लिया है फिर उसने पिता से कहा मेरे लिए यह किया जाए कि दो महिने तक मुझे छोड़े रहे कि मैं अपनी सहलियो सहित जाकर पहाड़ों पर फ के 38 महीने में परमिश्य की ओर से जिब्राय सब्दूत गलीर के नास्वत नगर में एक कुवारे के पास भेजा गया जिसके मंगनी यूसुप नामक्द दाउत के घराने के एक पुरुष से हुई थी उसकुवारे का नाम मर्यम था सब्दूत ने उसके पास बीचा राकर कहा आनन दर्जे तेरी हो जिस पर इश्या का अनुग्रे हुआ है प्रभू तेरे साथ है गया उस बचिल से बहुत गवरा गई और सोचने लगी ये किस प्रकार का भिवादिन है सब्दूत ने उससे कहा कि मर्यम बेवीत ना हो ये कि परमिश्य का नुग्रे उस पर हुआ है दे उगरवती होगी और तेरे पुद्ध पनोगा उसका नाम ये शुरकना में महान होगा और परम्रदान का पुद्ध केलाएगा और प्रभु पर्विश्य उसके पिता दावत को सियासन उसको देगा और वे याकुब के घराने पर सदा राज्य करेगा और उसके राज्य का अंत न होगा मर्यम ने सब्दूत से कहा कि कैसी होगा मैं तो उस पर उसको जानती ही नहीं सब्दूत तो उसको उत्तर दिया और इत्रात्मा तुछ पर उत्तरेगा और परम्प्रदान की सामक तुछ पर अच्छाया करेगी इसलिए वह जोत्पन होने वाला है परमिश्यक का पुद्र कहलाएगा और देख तेरी कुडमनी एलिश्यवा के भी बुड़ाबे में पुद्र होने वाला है यह उसका जो बांच कहलाती थी छट्वा महीना है क्योंकि जो वच्छन परमिश्यक के और से होता है पर प्रभाव रहे नहीं होता मर्यम ने कहा देख मैं प्रभू की दासी हूँ मुझी तेरे वच्छन के नुसार हो तब सग्दूत उसके पास से चला गया पिता को दर्शन उत्पती बाइस बाद उसकी पहली और दूसरी आयत इन बातों के पश्चात ऐसा हुआ कि परमिश्यन अबराहम से ही कहकर उसकी परिक्षा की है अबराहम उसने कहा देख मैं यहां हूँ उसने कहा अपने पुत्र को अथार अपने कलौती पुत्र इजहाग को जिससे तु प्रेम रखता है संग लेकर मुर्या देश में चला जा और वहां उसको एक पहार के उपर जो मैं तुझे बताऊंगा उम्बली करके चड़ा अब पढ़ेंगे मती पहला बाप उसके ठर्वी आयस से लेके 21 युश्य मसी का जर्म इस पकार से हुआ कि जब उसकी माता मर्यम की मंगनी युसुप के साथ हो गई तो उनके घट्टे होने से पहले ही विवविदात्म की ओर से गर्वती पाई गई अता उसके पती युसुप ने जो धर्मी था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था उसे चुपके से प्याग देने का विचार किया जब मैं इन बातों में के सोची में था तो प्रभु कर सक्दूर उसे सपन में दिखाई दे कर कहने लगा हे युसुप दाव की संतान तो अपने बतनी मर्यम को अपने यहां ले आने से मटड़ क्योंकि जो उसके गर्व में है वे पुवित्यात्मा की ओर से है वे पतुजनेगी और उसका नाम ये शुरकना तो अपने लोगों का उनके पापों से उधार करेगा गडरियों का दर्शन, उत्पती, बाइस बाप और उसकी तेरवियायत तब अबराहम ने आके उठाई और क्या देखा उसके पीछी एक मीड़ा अपने सींगों से एक जाड़ी में फसा हुआ है अता अबराहम ने जाके उस मेड़े को लिया और अपने पुद्ध के स्थान पर उसे हूम बली करके टड़ाया अब हम पढ़ेंगे लूका दो बाप उसकी आटवियायत से लेके बाराया और उस देश में कितने गड़रिये थे जो रात को मेड़ान में रहकर अपने जुन का पहरा देते थे और प्रभु का एक दूत उनके पास आखड़ा हुआ और प्रभु का तेज उनके चारो और च समचार सुनाता हूं जो सब लगों के लिए होगा या दाउत के नगर में तुमारे लिए एक उधार करता जन्मा है और यही मसीप रभु है और इसका तुमारे लिए यह पता है कि तुम एक बालक को कपड़े में लिप्टा हुआ और चरनी में पढ़ा पाओगे परमेश्य का मेमना उत्पती बाइस वाब उसकी चौदवी आयद से लेके अठारा आया अबराहम ने उसस्तान का नाम याववा येरे रखा इसके नुसार आज तक भी कहा जाता है कि याववा के पहार पर उपाय किया जाएगा फिर याववा के दूत ने दूसरी बार स्वक्स अबर राहम को बुकार्स के कहा यववा की ये वानी है कि मैंने अपनी ही शपत खाता हूं कि तुने जो ये काम किया है कि अपना ही पुत्र भरन अपने एक लौते पुत्र को भी नहीं रख छोड़ा इस खारण में निश्चे तुझे आशीज दूंगा और निश्चे तेरे अपने शत्रों के नगरों का अधिकारी होगा और ट्मित्री की सारी जातियां अपने को तेरे वंश्चे कारण धन्य मानेगी क्योंकि तुने मेरी बात मानी है अब हम पढ़ेंगे यहुन्ना उसका तीन बाप और उसकी सोल भी आया क्योंकि परमिश्व ने जगत से ऐसा प पुत्र दे दिया ताकि जो कोई उस पर विश्वास करें वे नश्च नहों परंतु अनल जीवन पाए इम्यान्विल मती पहला बाप उसकी 22 से 23 सायद और ये शाया साथ बाप उसकी 14 है यह सब इसले हुआ कि जो वचन प्रभू ने बवश्रक्ता के द्वारा कहा था पूर हो देखो गुवारी गर्वती होगी और एक पुत्र जनेगी और उसका नाम इम्यानवल रखा जाएगा जिसका अर्थ है परमेश्य हमारे साथ अब हम पढ़ेंगे प्रकाशित बाप के उसका 21 बाप एक से लेकर चौत्य आयत पिर मैंने नए अकाश और नए प्रित्वी को देखा क्योंकि पहला काश और प्रित्वी जाती रही थी और समुद्र भी ना रहा फिर मैंने पुवित्र नगर नए येरुश्यलम को स्वर्ग से परमिश्य के पास से उतरते देखा बैस्दुलन के समान थी जो प्रित्वी के लिए सिंगार किये हो फिर मैंने त्यासन में से किसी को उचे सर्थ से ये कहते हुए सुना देख परमिश्य का डेरा मनिश्य के बीच में है वे उनके साथ डेरा करेगा और वे उसके लोग होंगे और परमिश्य उनके साथ रहेगा और उनका परमिश्य होगा वे उनकी आंकों से सरवासू पहुच डालेगा और उसके ब पीड़ा रहेगी पहली बाते जाती रहीं अगस्तुप कैसर की आग्या मीका पाजबाप और उसकी दूसरी आए यहुदा के हजारों में गिना नहीं जाता तो अभी तुझ में से मेरे लिए एक पुरुष निकलेगा जिस्राइलियों में प्रभुदा करने वाला होगा और उसका निकलना प्राचीन काल से बरन अनादी काल से वोता आया है अब हम पढ़ेंगे यहुदा साथ बाप और उसकी बड़ाले सायद क्या पवित शास्त में यह नहीं आया कि मसी दाउद के वर्ज से और बैतलम का उसे आये का जहां दाउद रहता था अब हम पढ़ेंगे लुका दो बाप उसकी पहली आयस से लेकर साथ में आयत उन दिनों में अगस्तुस कैसर की ओर से आग्या निकली इस सारे जगत के लोगों के नाम लिखे जाए ये पहरी नाम लिखाई उस समय हुई जब किवर नियूस सीरिया का हाकिम था सब लोग नाम लिखवाने के लिए अपने अपने नगर को गए अता यूसुप भी इसलिए कि वे दाउद के घराने और वर्ज का था गलीर के नासित नगर से यहुदिया के यहुदिया में डाउद के नगर बैदलेम को गया ये अपनी मंगेतर मर्यम के साथ जो गरवती थी नाम लिखवाई उनके महां रहते हुए उसके जन्ने की दिन पूरे हुए और वे अपना पहलोटा पुत्र जनी और उसे कपड़े में लपेग कर जनी में रखा किकि उनके लिए तराय में जगा नाम थी कारे का दिखना गिंती 24 बाप और उसकी सत्मी आयत मैं उसको देखूंगा तो सही पर अभी नहीं मैं उसको नियारूंगा तो सही पर अथी समीप होके नहीं याकूब में से एक तारोदे होगा और इसराइल में से एक राध दन उठेगा जो मुआब की सीमा को चूर कर देगा और सब्दंगा करने वालों को गिरा देगा अब हम पढ़ेंगे मती दो बाप उसकी नौ सिले के क्या रायत वे राजा की बात सुनकर चले गए और जो तारा उन्होंने पूर में देखा था वे उनकी आगे आगे चला और जहां बालक था उस जगा के उपर पहुँचकर पहर गया उस तारे को देखकर वे हतिया मिंदि हुए उन्होंने घर में कहुंचकर उस बालक को उसकी माता मर्यम के साथ देखा और मुझ के बल गिरकर बालक को प्रणाम किया और अपर अपना ठैला खोल कर उसको सोना और लबान और गंद्रत की बेच चड़ाई अब हम पढ़ेंगे रकाशित्वाक के बाइस बाप और उ इन बातों की गवाई दे में दाउत का मूल और वश और वोर कर चमकता हुआ सारा हुआ दो वश के बच्चों का मारा जाना निर्गमन पहली बाप और उसका 22 वी आयर तब फिरोन ने अपनी सारी प्रजा के लोगों को आ गया दी इब्रियों के इतने बैटे उत्पन हो उन सब वीडियो को जीवित रहने देना अब हम पढ़ेंगे मती उसका दूसरे बाप उसकी सोलवे आज से लेकर 18 आयर जब एर देश नहीं देखा कि जोतिशियों ने उसके साथ धोका किया है तब वेक्रोट से भर गया और लोगों को भेज कर जोतिशियों द्वारा ठीक ठीक बताये गए समय के नुसार बैदलेहम और उसके आजबास के सानों के सब लड़कों को जो दो वर्ष्ट के या उससे चोटे थे मरवा डाला तब जोचन यर्मिया विभशुक्ता द्वारा कहा गया था कि पूरा हुआ रामा में एक करुन नात सुनाई दिया रोना और होना ना चाहते थी क्योंकि वे अब नहीं रहे अब हम पढ़ेंगे विवस्ता विब्रण उसका ठारा बाप और उसकी पंद्रमा आयत तेरा पर में शही हुआ तेरे मद्द से अथात तेरे भाईयों में से मेरे समान एक नभी को उत्पन करेगा तो उसी की सुनना पर में श आप सभी को हैपी क्रिस्मस तो आशा कात्वा आज की यूटे आपको बहुत पसंद आई यह तो पसंद आई तो हमारे चैनल लोफटाविट लाइक करें चैनल को सब्स्क्राइब करें और फ्लीज बिंटा बेल ने करें असो रभू आपको आश्री दे एवार फिट से हैपी क्रिस्मस चैनल सबक्रिंट